दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको Hitachi 1.5 ton 3 star inverter split air conditioner 2023 model के remote control function के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा। दोस्तों, इस वीडियो को अगर आप बिना स्किप करके अंत तक ज़रूर देखेंगे तो आपके पूरे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और आप हिटाची के remote control के फंक्शन के बारे में अच्छे से ज़रूर समझ पाएंगे।
दोस्तों, आप देख रहे हैं हिटाची के एयर कंडीशनर का ये remote control और इस मॉडल का जो नाम है वो है 1.5 ton 3 star inverter split air conditioner और ये एक 2023 का मॉडल है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको इस remote control के सारे फंक्शंस एक्सप्लेन करूंगा। अभी हम देख रहे हैं कि मिडिल में हमको यहाँ पर पावर ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है। जैसे ही अगर हम पावर ऑन ऑफ के बटन को प्रेस करते हैं तो एयर कंडीशनर को हम यहाँ से बंद भी कर सकते हैं और ऑन भी कर सकते हैं। जस्ट पास में यहाँ पर मोड का ऑप्शन दिया हुआ है जिसके अंदर आपको अलग अलग मोड्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि फ़ैन मोड हो गया। फ़ैन मोड पर आप एयर कंडीशनर को जब भी चलाएंगे तो केवल एयर कंडीशनर का जो ब्लोअर है वो फ़ैन की स्पीड को इंक्रीज़ करेगा, यानी कि केवल फ़ैन चलेगा, कूलिंग यहाँ पर आपको नहीं देखने को मिलेगी। इसके अलावा ऑटो मोड है जिसमें एयर कंडीशनर रूम के temperature को सेंस करते हुए कूलिंग को मैनेज करता है। नेक्स्ट मोड है यहाँ पर आपको दिया हुआ है जस्ट cool मोड, जिस पर नॉर्मली हम एयर कंडीशनर को चलाते हैं और इस मोड को हम समर सीजन में यूज़ करते हैं क्योंकि नॉर्मली हमें समर सीजन में कूलिंग की रिक्वायरमेंट होती है। इसके अलावा ड्राई मोड है दोस्तों। ड्राई मोड जो है वो रेनी सीजन यानी कि मानसून में यूज़ किया जाता है। जब कभी भी पानी गिरता है तो ह्यूमिडिटी लेवल काफ़ी बढ़ जाता है, तो उस समय हम इस फीचर का यूज़ कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करें वो है fan speed mode. Fan speed mode को यूज़ करके हम एयर कंडीशनर की जो फ़ैन की स्पीड है वो उससे कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैक्सिमम आपको इस मॉडल के अंदर जो है 1 से लेकर 4 तक की स्पीड दी हुई है। आप अपने जो भी आपको कंफर्टेबल लगे उस हिसाब से आप फ़ैन की स्पीड को सेट कर सकते हैं। अगले फीचर की बात करें तो नीचे की ओर हमें temperature प्लस माइनस की की दी हुई है। हम इस की को यूज़ करके इस एयर कंडीशनर का जो भी temperature है उसे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अगर हम जस्ट नीचे वाला बटन प्रेस करेंगे तो temperature को हम डिक्रीज स्टेज में लेके जाएंगे और अगर हम प्लस वाला बटन को पुश करेंगे तो यहाँ पर हम temperature को इंक्रीज़ कर सकते हैं। अगले की की बात करें तो यहाँ पर हमें गुड स्लीप का मोड का फीचर दिया हुआ है। आप यहाँ पर स्लीप प्रोफाइल को अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं। आवरली मैक्सिमम आपको 8 घंटे की प्रोफाइल दी हुई है। आप अपने हिसाब से जो भी टाइमिंग सेट करना चाहते हैं, यहाँ से 8 घंटे से भी ज़्यादा का टाइमिंग दिया हुआ है, तो जो भी आपको लगता है कि इतने घंटे आप सोएंगे उस हिसाब से आप स्लीप प्रोफाइल को सेट कर सकते हैं। और स्लीप प्रोफाइल पर जब कभी भी आप एयर कंडीशनर को सेट करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर आइकन भी बना हुआ आ जाता है जस्ट स्लीप प्रोफाइल का। और रात के समय क्या होता है कि temperature ही ग्रेजुअली इंक्रीज़ होता है। जैसे जैसे रात होती जाती है वैसे वैसे मिड नाइट को temperature थोड़ा डाउन होता है और अर्ली मॉर्निंग और डाउन हो जाता है। तो स्लीप प्रोफाइल के दौरान एयर कंडीशनर जिस किसी पर भी आपने सेट किया होगा, सपोज जिस समय आप सो रहे हैं और आपने 24 डिग्री temperature सेट कर दिया है, तो आवरली एयर कंडीशनर अपने temperature को खुद ही इंक्रीज़ करेगा 1 डिग्री, और ऐसा मैक्सिमम एयर कंडीशनर 3 बार करेगा, जिससे कि आपकी नींद भी डिस्टर्ब नहीं होगी और आपको एक अच्छा कंफर्टेबल इन्वायरमेंट मिलेगा। साथ ही दोस्तों आप अच्छी खासी पावर सेविंग भी कर पाएंगे।
नेक्स्ट की की बात करें पावरफुल मोड की, तो जैसे हम पावरफुल मोड पर एयर कंडीशनर को सेट करेंगे तो यहाँ पर हमें एक आइकन बना हुआ आ जाएगा और पावरफुल मोड पर एयर कंडीशनर अपनी मैक्सिमम कूलिंग कैपेसिटी में परफॉर्म करता है और आपको ज़्यादा से ज़्यादा कूलिंग प्रोवाइड करता है। एयर कंडीशनर आपके रूम को बहुत जल्दी ठंडा कर देता है। अगर आप समर सीजन में अपने एयर कंडीशनर को स्टार्ट करके जल्दी से अपने रूम को ठंडा करना चाहते हैं तो इस मोड को आप यूज़ कर सकते हैं। अगले की की बात करें तो आपको यहाँ पर साइलेंट का फीचर दिया हुआ है। अगर आप चाहते हैं कि एयर कंडीशनर के इंडोर यूनिट से जो ब्लोअर की आवाज़ आ रही है, यानी कि जो भी साउंड या नॉइज़ आ रहा है, अगर आप इसे बंद करना चाहते हैं तो जैसे इस की को प्रेस करेंगे तो बिल्कुल फैन की जो नॉइज़ है वो काफ़ी कम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। और अगर आप दोबारा इस फीचर को ऑन करते हैं तो नॉर्मली अपने एयर कंडीशनर जो प्रीवियस मोड है उसके ऊपर दोबारा से आ जाता है, या फिर फ़ैन की स्पीड को कम ज़्यादा करके आप उस हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। फ्रॉस्ट वॉश फीचर बहुत ही काम का और यूज़फुल फीचर है। इस फीचर को अगर आप यूज़ करेंगे तो दोस्तों ये एयर कंडीशनर के इंडोर यूनिट की जो कूलिंग कॉइल्स होती हैं उसे आप क्लीन कर सकते हैं। और इस फीचर को जैसे आप प्रेस करेंगे तो एक टाइमिंग के दौरान जो है वो एयर कंडीशनर रन होगा और सारे अपने नॉर्मल फीचर जो है यानी कि जो भी नॉर्मल ऑपरेशन है उसे बंद कर देगा और इंडोर यूनिट की कूलिंग कॉइल्स को क्लीन करेगा, जिससे कि आपके एयर कंडीशनर से हेल्दी और फ्रेश एयर आपको लगातार मिलती रहेगी। अब नीचे की ओर यहाँ पर आपको टाइमर के ऑप्शन दिए हुए हैं। आप एयर कंडीशनर को अपने हिसाब से, टाइमिंग के हिसाब से ऑन और ऑफ दोनों कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे अगर आप सेट करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर थर्टी थर्टी मिनट्स के टाइम दिए हुए हैं, जिससे कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप तीन घंटे के लिए एयर कंडीशनर को ऑन करना चाहते हैं तो उसकी टाइमिंग आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। और जस्ट ऑफ टाइमिंग की भी यहाँ पर सेटिंग दी हुई है, उस हिसाब से आप जो है वो टाइमिंग को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, जिससे कि आप अपने हिसाब से एयर कंडीशनर के ऑन ऑफ की टाइमिंग को सेट कर पाएंगे। अगले फीचर की बात करें वो है एम्बियंस फीचर। और एम्बियंस की को जब कभी भी आप प्रेस करते हैं तो एयर कंडीशनर का जो ब्लोअर है उस पर जो भी एम्बियंस लाइट विजिबल होती है, जो कि temperature के हिसाब से अपने कलर को चेंज करती हैं, अगर आप उसे ऑन रखना चाहते हैं तो ऑन भी रख सकते हैं और अगर आप उसे दोबारा पुश करेंगे तो वो ऑफ भी हो जाएगी। यहाँ पर उसे ऑफ और ऑन करने का दोनों का फीचर दिया हुआ है। अगले की की बात करें वो है स्विंग का फीचर। स्विंग के फीचर में आपको अप एंड डाउन स्विंग देखने को मिलेगी। इस मॉडल में आपको फोर वे स्विंग नहीं मिल रही है, लेकिन अप एंड डाउन स्विंग देखने को मिल रही है। जैसे आप इस बटन को पुश करते हैं तो एयर कंडीशनर का जो इंडोर यूनिट का ब्लोअर है वो एयर को अप एंड डाउन थ्रो करना शुरू कर देता है, जिससे कि आपके रूम के अंदर जो ठंडी हवा है वो चारों तरफ सर्कुलेट होती है और आपका जो रूम है वो जल्दी से ठंडा होता है। अगले फीचर की बात करें वो है इको मोड का फीचर। और इस मोड को यूज़ करके आप अच्छी खासी पावर सेविंग कर सकते हैं और ख़ास करके इस फीचर को आपको रात के समय यूज़ करना चाहिए, जिससे कि आपको एक कंफर्टेबल इन्वायरमेंट मिले और अच्छी खासी पावर सेविंग भी आपको यहाँ पर मिल जाए।
तो दोस्तों ये रही complete details Hitachi air conditioner के रिमोट कंट्रोल फंक्शंस के बारे में, जहां हमने एक एक फीचर को आपको डिटेल में एक्सप्लेन किया है। उम्मीद है दोस्तों इस वीडियो को देखकर आपके सारे डाउट्स ज़रूर क्लियर हुए होंगे और आपको ये वीडियो भी ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो ज़रा सा भी अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए और अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपके कोई सवाल है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, आपको आपके सवालों का रिप्लाई मिल जाएगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलता है बहुत जल्द एक न्यू वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए और बहुत बहुत खुश रहिए।